Good morning everyone, welcome to my YouTube channel Adarsh Institute Of English. आज की वीडियो क्लास बारह सब्जेक्ट इंग्लिश प्रोज का जो सेकंड लेसन है, द टाइटल है जिसका अ फेलो traveller, जिसे लिखा था A. G. Gardiner ने। आज इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन इसके बारे में डिस्कस करूंगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले है फर्स्ट क्वेश्चन है, give a brief description of the train Mister A. G. Gardiner travelled by. Brief संक्षेप में, डिस्क्रिप्शन वर्णन दीजिए, ऑफ द ट्रेन उस रेलगाड़ी का जिसमें mister A. G. Gardiner travelling कर रहे थे। मतलब उस ट्रेन का वर्णन कीजिए जिसमें मिस्टर A. G. Gardiner यात्रा कर रहे थे। हिंदी में लिखी हुई है, देखिए कि जिस ट्रेन में मिस्टर A. G. Gardiner ने यात्रा की उसका संक्षिप्त वर्णन दीजिए। तो आंसर हो जाएगा the writer was travelling by a suburban train. लेखक एक उपनगरीय रेलगाड़ी से यात्रा कर रहा था, which ran from London to a Midland town, जो लंदन से मिडलैंड टाउन के लिए जाती थी। It was a stopping train, ये बार बार रुकने वाली ट्रेन थी। हिंदी लिखी हुई है कि लेखक उपनगरीय रेलगाड़ी से यात्रा कर रहा था। ये गाड़ी मीलड रोड लिखा है ना, मीलड लोड बट है क्या, जिसकी है मिडलैंड, मतलब मध्य कस्बा कह सकते हैं कि एक कस्बे से दूसरे कस्बे के लिए रुक जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did the author call the train as one of those trains which gave you an understanding of eternity. लेखक इस गाड़ी को ऐसी क्यों कहता है या कहता है, कहा जाता है या कह रहे हैं लेखक ने इस गाड़ी को ऐसा क्यों कहा है जो अनंत काल का आभास कराती है। मतलब लेखक इस रेलगाड़ी को ऐसा क्यों कहता है कि ये अनंत काल का आभास कराती है। तो आंसर इसका हो जाएगा द ट्रेन वाज रनिंग, रेलगाड़ी चल रही थी, वेरी स्लो बहुत धीरे, रेलगाड़ी बहुत धीरे चल रही थी। इट स्टॉप्ड, ये रुकती थी, एट ऑल द स्टेशन, सभी स्टेशन पर, और ये सभी स्टेशन पर रुकती थी। सो इसलिए द राइटर थॉट, लेखक ने सोचा, That his journey कि उसकी यात्रा वुड नेवर एंड कभी समाप्त नहीं होगी। And he call the train और वह ट्रेन को पुकारता है या उसने ट्रेन को पुकारा एज सच ऐसा। हिंदी लिखी हुई है कि रेलगाड़ी बहुत धीमी चल रही थी, ये सभी स्टेशनों पर रुकती थी, इसलिए लेखक ने सोचा कि ये, ये उसकी यात्रा कभी समाप्त नहीं करेगी और ऐसा उसने गाड़ी के विषय में सोचा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What did the author think? Author ने या लेखक ने क्या सोचा? बाय the time समय अनुसार द ट्रेन लेफ्ट लंदन, जब ट्रेन ने लंदन को छोड़ा। तो हिंदी क्या होगी, जिस समय गाड़ी लंदन से रवाना हुई उस समय लेखक ने क्या सोचा। तो ये आंसर हो जाएगा इसका व्हेन जब द ट्रेन लेफ्ट लंदन, जब ट्रेन ने लंदन छोड़ा, द ऑथर थॉट, ऑथर ने सोचा that he was all alone in the compartment, कि वह रेलगाड़ी के डिब्बे में बिल्कुल अकेला है। सो इसलिए he was at liberty to do anything he liked, उसके पास सब कुछ था या उसके पास कुछ भी करने के लिए पूरी स्वतंत्रता थी। हिंदी क्या है, जब गाड़ी लंदन से रवाना हुई तब यह लेखक ने ये सोचा कि डिब्बे में वह अकेला है, इसलिए वह कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र है, जो चाहे वह कर सकता है। ये था तीसरा क्वेश्चन। आगे है question number next, what according to A G Gardiner, A G Gardiner के अनुसार are the advantage of travelling alone in railway compartment. Most important question है, 2010 में आया है, 11 में आया है, 18 में आया है, अब आएगा आपके लिए किसमें। हिंदी क्या है इसकी कि ए जी Gardiner के अनुसार रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले ही यात्रा करने के क्या-क्या लाभ हैं। तो इसका ये आंसर है अकॉर्डिंग टू ऑथर, ऑथर के अनुसार ट्रैवलिंग एलोन अकेले यात्रा करना, इन अ कंपार्टमेंट एक कंपार्टमेंट में अकेले यात्रा करना, अ पर्सन could talk एक व्यक्ति बात कर सकता है, इजली सरलता से, टू हिमसेल्फ स्वयं से, स्वयं से बात कर सकता है, सिंग गा सकता है और डांस या नाच सकता है, प्ले खेल सकता है, मार्बल्स कांच की गोलियों से, ओपन और शट विंडोज खिड़की खोल सकता है या बंद कर सकता है, वाक टहल सकता है, लाई लेट सकता है, डाउन नीचे, एट फुल लेंथ पूरी लंबाई के साथ, ऑन the cushion बिस्तर पर या गद्दों पर, ऑफ रेस्ट या फॉर रेस्ट आराम करने के लिए। तो क्या हो जाएगा कि लेखक या हिंदी लिखी हुई है कि लेखक के अनुसार रेल के डिब्बे में अकेले यात्रा करते समय व्यक्ति अपने आप से सरलता से बातें कर सकता है, गीत गा सकता है, नाच सकता है, खिड़कियों को खोल या बंद कर सकता है, टहल सकता है, आराम कर सकता है।
आ, या आराम करने के लिए गद्दे पर पसर कर लेट सकता है, मतलब आराम से लेट सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What things would you do, तुम क्या करोगे, if you were travelling alone in a compartment, यदि तुम रेलगाड़ी के डब्बे में अकेले यात्रा करोगे तो तुम क्या काम करोगे, क्या करोगे। अगर ये नहीं तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, ऐसे नहीं आता तो ऐसे आ जाएगा कि what can one do freely, एक व्यक्ति स्वतंत्रता पूर्वक क्या कर सकता है, while travelling alone in a carriage, एक रेलगाड़ी के डब्बे में अकेले यात्रा करते समय एक व्यक्ति क्या कर सकता है, ऑफ अ नाइट ट्रेन, एक रात की रेलगाड़ी में। According to A G Gardiner, A G Gardiner के अनुसार, तो हिंदी क्या हुई कि ए जी Gardiner के अनुसार एक रात की ट्रेन में यात्रा करते हुए कोई व्यक्ति या कोई आज़ादी से क्या कर सकता है। तो आंसर है इफ़, यदि I was travelling alone in a compartment, यदि मैं रेलगाड़ी में अकेले यात्रा करूं, I could talk my self, मैं अपने आप से बात करना चाहूँगा या बात करूँगा, सिंग गाऊंगा और डांस या नाचूंगा, ओपन और शट the Windows, खिड़की खोले या बंद कर सकता हूँ, I could sit, मैं बैठ सकता था या बैठ सकता हूँ, इन the corner, कोने में, कोने में बैठ सकता हूँ। तो हिंदी क्या है, यदि मैं डिब्बे में अकेले यात्रा करूँ तो मैं अपने आप से बातें करूँ, गाऊँ, नाचूँ, खिड़कियाँ खोलूँ, बंद करूँ, मैं किसी भी कोने में बैठ जाऊँ या किसी भी कोने में बैठ सकता हूँ, as I wish. Next question है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, what does the abbreviation D O R A stand for, मतलब जो डी ओ आर ए है, ये डी ओ आर ए, इसका पूरा अर्थ क्या है, ये होता है मतलब विस्तृत कह सकते हैं, वैसे होता है संक्षिप्त। तो आंसर क्या है, D O R A stands for, इसका मतलब है, अब इसे डी है, इस डी का मतलब क्या है, डिफेंस, इस ओ का मतलब क्या है, ऑफ, आर का मतलब क्या है, रील, ए का मतलब क्या है, एक्ट। तो क्या मतलब हुआ D O R A stand for, D O R A का मतलब है डिफेंस, सुरक्षा ऑफ the realm, राज्य के एक्ट कार्य, राज्य के कार्य की सुरक्षा, विच जिसने प्रोवाइडेड द ब्रिटिश गवर्नमेंट, जो ब्रिटिश सरकार थी उसके लिए दिया wide power during the great war, महान या विश्व युद्ध के दौरान जिसने सरकार को बहुत अधिक शक्ति प्रदान की। तो हिंदी लिखिए, देखिए डी ओ आर ओ का अर्थ है राज्य सुरक्षा अधिनियम, जिसने प्रथम विश्व युद्ध के या प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार को बहुत अधिक शक्ति प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What did the author do while travelling alone in the compartment? रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले यात्रा करते समय लेखक ने क्या किया? तो आंसर हो जाएगा while travelling alone in the compartment, रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले यात्रा करते समय the author put down his paper, लेखक ने अपना पेपर रख दिया, स्ट्रेच्ड his arms, अपनी भुजाओं को फैलाया, एंड लेग्स, पैरों को फैलाया, स्टूड अप, खड़ा हो गया, and looked out of the window, और खिड़की के बाहर देखा, लिट अ सिजार, सिजार सिगरेट जलाई, सेट डाउन बैठ गया, and begin to read the paper again, और दोबारा अपना पेपर पढ़ना शुरू कर दिया। हिंदी लिखिए, देखिए ये कि जब लेखक डिब्बे में अकेले यात्रा कर रहा था तब उसने अपना अखबार रख दिया, अपने हाथ पैर फैलाए खड़ा हुआ और खिड़की से बाहर देखा, सिगार जलाया, फिर बैठ गया और पुनः अखबार पढ़ने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the, या कह सकते हैं यहाँ से है ये, who was A G Gardiner's fellow traveller, when did the author became aware of his fellow traveller. ये क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट है एग्जाम के नज़रिए से, most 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 important question का अर्थ क्या होगा कि लेखक का साथी कौन था, लेखक को अपने साथी के बारे में कब पता चला। मतलब जो लेखक है, राइटर है, जो रेलगाड़ी के डब्बे में ट्रेवल कर रहा था ए जी Gardiner, ये इसका सहयात्री कौन था और इसे पता कब चला उसके बारे में, या उसके बारे में कब पता चला। तो आंसर क्या है, A G, mister A G Gardiner या A G Gardiner's fellow traveller was a mosquito. मतलब मिस्टर ए जी Gardiner का यात्री मच्छर था। ऐसे भी कह सकते हो कि mosquito was the fellow traveller of the writer, ऐसे भी कह सकते हो, या mosquito was A G Gardiner's fellow traveller, ऐसे भी कह सकते हो। The author became aware of his fellow traveller, लेखक अपने सहयात्री के बारे में जान गया। When he was reading the newspaper, जब वह अखबार पढ़ रहा था, and mosquito sat on his nose, और मच्छर उसकी नाक पर बैठा, तब उसे उसके बारे में पता चला। इसके बाद है next question, what did the author do when the fellow traveller came and sat on his nose.
What did the author do, लेखक ने क्या किया? व्हेन जब the fellow traveller सहयात्री केम आया and sat on his nose, उसकी नाक पर बैठा। जब साथी यात्री आकर लेखक की नाक पर बैठ गया तब लेखक ने क्या किया? तो आंसर है when the fellow traveller came and sat on his nose, जब सहयात्री आया यानी मच्छर आया तब ही फ्लिक्ड इट ऑफ, उसने उसे झटके के साथ फेंक दिया या उड़ा दिया, भगा दिया। इसके बाद है next question, what did the author say when the mosquito seated himself impudently on the back of his hand. जब ऑथर ये कह सकते हैं लेखक ने क्या कहा जब मच्छर आया और बड़ी अभद्रता से उसके हाथ के बैक साइड में बैठ गया। हिंदी लिखिए, जब मच्छर धृष्टतापूर्वक हाथ के पिछली ओर बैठ गया तब लेखक ने क्या किया। अगर ऐसे नहीं आता क्वेश्चन तो ऐसे आ सकता है, ये ग्यारह में भी आया, अठारह में भी आया है और ग्यारह में इस तरह से भी आया है कि why did the writer decide to punish the fellow traveller, लेखक ने अपने सहयात्री को दंडित करने का निश्चय क्यों किया। तो आंसर है the author said that, author ने कहा कि the limit of magnanimity, magnanimity, magnanimity means क्या हो जाएगा, दया। जो दया है, दया करने की एक लिमिट होती है, वाज ओवर वह समाप्त हो गई है। ही वुड पनिश हिम, वह उसे दंड देगा, by putting him to death, मृत्यु देकर, यानी वह उसे मृत्यु देकर दंड देगा या, या वह उसे मृत्यु दंड देगा। हिंदी लिखिए कि लेखक ने कहा कि उदारता की सीमा समाप्त हो गई है, वह उसे मृत्युदंड देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did the justice demand the award of death sentence, मतलब क्या हो जाएगा, न्याय की मांग मौत की सजा क्यों थी। तो आंसर है there were many charges against the mosquito, मच्छर के खिलाफ बहुत से आरोप थे। इट वाज अ वैगबॉन्ड, ये एक वैगबॉन्ड होता है आवारा था, एंड अ पब्लिक न्यूसेंस, और लोगों को हानि पहुंचाने वाला था। He was travelling without a ticket, वह बिना टिकट के यात्रा कर रहा था। And sucking the blood of the author, और लेखक के खून को चूस रहा था। सो इसलिए justice demanded of the award of death sentence, इसलिए न्याय की मांग थी कि उससे मृत्युदंड मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है What did the fellow traveller do to avoid the sentence of death? मतलब फेलो traveller यानी सहयात्री या मच्छर ने डू किया टू अवॉइड बचने के लिए द सेंटेंस ऑफ डेथ मृत्यु के दंड से। तो क्या मतलब मृत्यु दंड से बचने के लिए सहयात्री ने क्या किया, मच्छर ने क्या किया? तो आंसर है to avoid the sentence of death, मृत्यु दंड से बचने के लिए the fellow traveller dodged the author. The fellow traveller सहयात्री dodged चकमा दे गया, the author लेखक को चकमा दे गया एंड रैन अवे भाग गया। साथी यात्री ने लेखक को चकमा दे दिया और भाग गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did the author feel humiliated and how did he react to it? How भाई क्यों did the author लेखक ने फील महसूस किया, ह्यूमिलेटेड मतलब अपमानित, and how did he react to it, उसने इस पर कैसा रिएक्ट किया। तो हिंदी है, लेखक ने स्वयं को अपमानित क्यों अनुभव किया और इसके प्रति उसकी क्या प्रतिक्रिया थी। तो आंसर है द ऑथर फेल्ट ह्यूमिलेटेड, लेखक ने अपने आप को अपमानित महसूस किया because क्योंकि द मॉस्किटो मच्छर अवॉइडेड his willow conningly, उसके प्रहार से चालाकी से बच गया। देन तब ही एडॉप्टेड उसने अपनाया all the sorts of tactics to kill him, उसे मारने के लिए सभी चालाकी को अपनाया। हिंदी लिखी हुई है कि लेखक ने अपमान, लेखक ने अपमानित इसलिए अनुभव किया क्योंकि अपराधी चालाकी से उसके मुक्के से बच गया। फिर लेखक ने उसे मारने के लिए प्रत्येक चाल चली। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, why according to the author, लेखक के अनुसार did the fellow traveller disturb his repose, लेखक के अनुसार उसके साथी मच्छर ने उसकी शांति भंग क्यों की या क्यों भंग की या उससे डिस्टर्ब क्यों किया। तो आंसर है the fellow traveller was enjoying himself. जो फेलो traveller था, ये जहाँ भी आया फेलो traveller वो आया मच्छर के लिए। तो जो फेलो traveller था मच्छर वाज एंजॉइंग हिमसेल्फ, स्वयं आनंद ले रहा था। सो इसलिए द ऑथर थॉट दैट, इसलिए लेखक ने सोचा he had disturb his repose, इसलिए लेखक ने सोचा कि उस मच्छर ने उसके आराम में भंग कर दिया या आराम खराब कर दिया। तो हिंदी लिखी हुई है, साथी यात्री या मर-, मच्छर ने अपनी मनोरंजन कर रहा था या मच्छर अपना मनोरंजन कर रहा था, इसलिए उसने लेखक की शांति को भंग कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला कि what did the author begin to think, लेखक ने क्या सोचना शुरू कर दिया। व्हेन ही फाउंड हिमसेल्फ, जब उसने अपने आप को पाया, सो हेल्पलेस इतना निराश, एंड स्टूपिड और stupid against his fellow traveller, अपने साथी के विपरीत में। तो इसकी हिंदी क्या है, जब लेखक ने अपने सहयात्री से निपटने में स्वयं को इतना असहाय और मूर्ख पाया तब वह क्या सोचने लगा। तो आंसर है the author began to enter into the spirit of his fellow traveller, लेखक ने अपने सहयात्री की भावना में प्रवेश करना शुरू कर दिया When he found himself so helpless and stupid, जब उसने अपने आप को इतना स्टूपिड और हेल्पलेस पाया। हिंदी क्या है देख लें इसे, कि जब लेखक ने स्वयं को इतना असहाय और मूर्ख पाया तब उसने अपने सहयात्री की मन की स्थिति को समझने का चेष्टा की, समझने का प्रयास किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did he decide, उसने निश्चय क्यों किया, टू बी मैग्नानिमियस, उदार होने का, एंड मर्सीफुल, दयापूर्ण, टू the fellow traveller, सहयात्री के प्रति। लेखक ने अपने सहयात्री के प्रति इतना उदार और दयावान होने का निश्चय क्यों किया? तो आंसर है the author wanted, लेखक चाहता था, to make up his lost, makeup क्या होता है मेकअप, अब मेकअप आया गया, ये ईडियम है, इसके भी दो मतलब होते हैं। मेकअप एक तो होता है कमी पूरी करना, एक तो मतलब होता है इसका ये, और इसी मेकअप का मतलब होता है मेकअप का निश्चय करना, निश्चय करना। जैसे वो मेकअप करती हैं लड़कियां तो वो तो मेकअप हो जाता है ये, मतलब कमी पूरी करना, मतलब जैसे सुंदर कम लग रही हैं अगर तो मेकअप कर लिया सुंदरता और बढ़ गई, तो वो तो होता है कमी पूरी करना, और एक होता है निश्चय करना। अब ये देखते हैं इन दोनों में से इस सेंटेंस में कौन सा सुटेबल रहेगा। तो the author, लेखक वांटेड चाहता था to make up his lost, क्या जाए कमी पूरी करना, प्राप्त करना, his lost prestige, prestige mean सम्मान, यानी लेखक अपना खोया हुआ सम्मान पुनः प्राप्त करना चाहता था। सो इसलिए ही डिसाइडेड, उसने निश्चय कर लिया, टू बी मैग्नानिमियस मर्सीफुल, इसलिए उसने उदार और दयावान होने का निश्चय कर लिया, टू the fellow traveller, सहयात्री के लिए, because क्योंकि these were the noblest virtues of mankind, ये मानवता के सबसे श्रेष्ठ गुण हैं। हिंदी है, लेखक अपना खोया हुआ सम्मान प्राप्त करना चाहता था, अतः उसने सहयात्री के प्रति उदार और दयावान होने का निश्चय किया, क्योंकि मानव जाति के ये सबसे अच्छे दो गुण हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the author think of the fellow traveller, लेखक ने अपने सहयात्री के बारे में क्या विचार किया। When the latter sat on the newspaper, ये लेटर मीन्स क्या होता है, बाद वाला, ये होता है बाद वाला। तो क्या हुआ, जब बाद वाला मच्छर के लिए है, जब सहयात्री अखबार पर बैठ गया तब लेखक ने क्या किया, सहयात्री मच्छर के लिए और मच्छर के लिए आया यहाँ पर latter, L A double T E R. तो क्या मतलब हुआ कि जब सहयात्री या मच्छर अखबार पर बैठ गया तब लेखक ने क्या किया, तो आंसर है when the fellow traveller sat on the newspaper, जब मच्छर या सहयात्री अखबार पर बैठा, the author thought him to be foolish, तब लेखक ने उसे बहुत मूर्ख समझा। ही थॉट, उसने सोचा, टू किल हिम, उसे मारने का, but he let him go, तब उसने उसे जान से मारने का प्रयास किया लेकिन उसने उसे जाने दिया। उसके बाद है next question, What relationship did the author develop, लेखक ने कौन से संबंध को विकसित किया विद his fellow traveller, अपने सहयात्री के साथ। यानी लेखक ने अपने सहयात्री से क्या संबंध विकसित किया या क्या संबंध बनाया। अगर ऐसे नहीं आता है तो क्वेश्चन ऐसे आ जाता है, who was the fellow traveller, सहयात्री कौन था। What relationship did the author develop with the fellow traveller, लेखक ने अपने उस सहयात्री के साथ कौन से संबंध को विकसित किया। तो आंसर हो जाएगा द ऑथर डेवलप्ड, ऑथर ने विकसित किया a distant relationship with his fellow traveller, अपने सहयात्री के साथ बड़ी दूर का संबंध को, अ, स्थापित किया। ही सेड that, उसने कहा कि दे वर फेलो मॉर्टल्स, कि वे दोनों नाश्वर प्राणी हैं। A mosquito was the fellow traveller, और मच्छर उसका सहयात्री था। तो हिंदी लिखिए, देख लें आप। लेखक ने अपने सहयात्री से दूर का विक-, दूर का रिश्ता विकसित किया। उसने कहा कि वे दोनों नाश्वर प्राणी हैं, सहयात्री एक मच्छर था। ये था। उसके बाद ये लास्ट क्वेश्चन है, ये महा मोस्ट इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया है कि who was the fellow traveller of the writer, लेखक का सहयात्री कौन था। वेयर डिड इट सिट, ये कहाँ बैठा। तो आंसर है the mosquito was the fellow traveller of the author, मच्छर लेखक का सहयात्री था। He sat on his nose, वह उसकी नथुनिया, वो सॉरी, वह उसकी नाक पर बैठा। तो माय डियर स्टूडेंट्स, ये थी आज की video UP board class inter के लिए, जो कि इंग्लिश प्रोज से सेकंड लेसन है अ फेलो traveller, जिसमें उसके मोस्ट इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन देखे। आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.